नमस्कार दोस्तों, Amsingh Fondness YouTube channel पे आप लोगों का स्वागत है। अक्टूबर 2020 एक ऐसा महीना जो पूरे मंथ एग्जामिनेशन से भरा पड़ा है। अब मुश्किल ये हो गया है कि आपको थोड़ी सी कंफ्यूजन स्थिति हो जाती है कि किस दिन आपका एग्जामिनेशन है और किस दिन आपका एग्जामिनेशन नहीं है। आज के वीडियो में जो हम लोग बात करने वाले हैं वो ये कि बीपीएससी के पैंसठवीं मेंस का डेट आ चुका है, साथ ही साथ इकतीसवीं न्यायिक परीक्षा का भी डेट आ चुका है और अन्य महत्वपूर्ण एग्जामिनेशन किस किस दिन है उसके बारे में एक क्विक रिकैप करेंगे और साथ ही साथ आपको बीएसएससी और एसआई मेंस दोनों एग्जामिनेशन जो है उन दोनों के कैंडिडेट के लिए जो उनका फर्स्ट पेपर हिंदी होगा उसके क्वेश्चंस के बारे में बहुत कुछ बताने वाला हूं, क्योंकि उसके क्वेश्चंस इस चैनल पे अवेलेबल हैं। आपको क्या करना है, कैसे करना है, इसके बारे में आपको इस वीडियो में जानकारी दी जाएगी। तो वीडियो को शुरू से अंत तक देखिए। देखिए, ये आज का लेटर है बिहार पब्लिक कमीशन का, बिहार लोक सेवा आयोग का है ये। इसमें स्पष्ट किया गया है कि पैंसठवीं संयुक्त मुख्य लिखित प्रतियोगी परीक्षा में भाग लेने वाले अभ्यर्थियों को सूचित किया जाता है कि उक्त मुख्य परीक्षा दिनांक तेरह दस दो हज़ार बीस, चौदह दस दो हज़ार बीस एवं सोलह दस दो हज़ार बीस को संभावित है। परीक्षा का विस्तृत कार्यक्रम तथा समय आयोग की वेबसाइट पर उपलब्ध करवा दिया जाएगा। तो ये तेरह, चौदह और सोलह ये पैंसठवीं बीपीएससी जो मेंस है इसके एग्जामिनेशन आपको तेरह अक्टूबर, चौदह अक्टूबर और सोलह अक्टूबर को है। इससे पहले मैं बता दूं आपको ग्यारह अक्टूबर को आपको BiharSiMains है और अठारह अक्टूबर को आपको BsscInterMains है। तो निश्चित रूप से इसमें ऐसे कैंडिडेट हैं जिनका या तो तीनों एग्जाम है या फिर दो एग्जाम है या फिर सिंगल एग्जाम है। तो लिहाजा हर एक डेट बहुत ही महत्वपूर्ण है एग्जामिनेशन के दृष्टिकोण से। दूसरे एग्जामिनेशन की ओर चलते हैं। देखिए यहाँ पे बीपीएससी ने आज ही नौ तारीख के डेट में ही जो इकतीसवीं न्यायिक परीक्षा है उसके जो कैंडिडेट हैं उसके डेट भी घोषित कर दिया है। देखिए विज्ञापन संख्या चार ओब्लिक दो हज़ार बीस के अंतर्गत असैनिक न्यायिक कनीय कोटि के रिक्त पदों पर नियुक्ति हेतु इकतीसवीं बिहार न्यायिक सेवा प्रारंभिक प्रतियोगी परीक्षा का आयोजन सात दस दो हज़ार बीस, सात अक्टूबर दो हज़ार बीस को संभावित है। प्रशासनिक आवश्यकता अनुसार तिथि में परिवर्तन हो सकता है। तो इकतीसवीं न्यायिक का भी आपको डेट आ चुका है। अन्य डेट क्या क्या है उसके बारे में जरा हम लोग देख लेते हैं। तो देखिए स्वाभिमान बटालियन, स्वाभिमान बटालियन जो है केंद्रीय चयन परिषद सिपाही भर्ती के अंतर्गत ये एग्जामिनेशन होता है। तो उसका डेट बहुत पहले ही इस चैनल के थ्रू आपको अपडेट कर दिया गया था कि चार दस दो हज़ार बीस को है। अब उसका ऑफिशियल लेटर आपको आ चुका है। इसमें स्पष्ट किया गया है कि चार दस दो हज़ार बीस को दस बजे से बारह बजे होंगे और अभ्यर्थियों की रिपोर्टिंग टाइम नौ बजे होगी। ये हो गई। बिहार जो सेंट पुलिस के अंतर्गत जो सीएसबी के अंतर्गत दो और एग्जामिनेशन हैं, वो एक होमगार्ड का ग्यारह तक अक्टूबर को है और एक अठारह अक्टूबर को है, ठीक है ना। तो ये दोनों एग्जामिनेशन भी आपको रॉ में ही है। तो मतलब एक एक दिन में दो दो एग्जामिनेशन, तीन तीन एग्जामिनेशन भी पढ़ रहे हैं। स्थिति ये हो गई है, सारे के सारे बोर्ड आपको बिहार विधानसभा चुनाव के दृष्टिकोण से एग्जामिनेशन अक्टूबर में करने को ही तत्पर हैं। खैर अगले एग्जामिनेशन की तरफ देखते हैं। तो आपके सामने देखिए ये बिहार पुलिस अवर सेवा आयोग यानी कि बीपीएसएससी का है जो एक ओब्लिक दो हज़ार उन्नीस यानी कि बिहार है। इसके बारे में तो सब लोग को पता ही है कि चौबीस सौ छियालीस पोस्ट के लिए इसका एग्जामिनेशन आपको ग्यारह अक्टूबर दो हज़ार बीस को है। तो निश्चित रूप से इसके तो कैंडिडेट काफ़ी हैं और इसके एग्जामिनेशन तो बहुत नज़दीक है आपका। और इसी में देखिए आपका जो फर्स्ट बीसीएस इंटरलेवल मेंस है उसको अठारह अक्टूबर दो हज़ार बीस को संभावित है।
एक और एग्जामिनेशन है और वो है आपका इंटरव्यू है, आपको ये Bssc का नोटिस आया है और ये है आपका विज्ञापन संख्या इतना, पद चालक की लिखित परीक्षा अनुभव के आधार पर योग्य पाए गए दस सौ पचहत्तर अभ्यर्थियों को सूचित किया जाता है कि उनकी चालन संबंधी दक्षता जांच एवं साक्षात्कार के लिए चौदह नौ दो हज़ार बीस यानी कि चौदह सितंबर दो हज़ार बीस से पच्चीस सितंबर दो हज़ार बीस तक उसकी समयावधि निर्धारित की गई है। जो इससे संबंधित एग्जाम से संबंधित जितने कैंडिडेट हैं वो Bssc के ऑफिशियल वेबसाइट पर जाके सारा डाउनलोड कर सकते हैं, लिस्ट देख सकते हैं और उसको पता कर सकते हैं कि आपका कब पड़ने वाला है। तो कहने का ये मतलब है कि अक्टूबर महीना फुल ऑफ एग्जामिनेशन से भरा हुआ है। अब इसी कड़ी में जब एग्जामिनेशन हो रहे हैं तो आपकी तैयारी भी निश्चित रूप से जारी होगी। अब तैयारियों की बात करें हैं तो जो बिहार दरोगा मेंस है और BsscInterMains है उसके कैंडिडेट के लिए सबसे बड़ी समस्या ये है कि कुछ कैंडिडेट ये पूछ रहे हैं कि हिंदी का कैसे किया जाए, हिंदी की बात की जा रही है। तो उसी के संबंध में मैं ये बताने वाला हूँ के लिए कि आप इस चैनल के प्लेलिस्ट में जाइएगा, ठीक है ना, और प्लेलिस्ट में आपको BiharSiMains और Bssc इंटर लेवल मेंस दो तीन प्लेलिस्ट बने हुए हैं। एक BiharSiMains के लिए प्रैक्टिस सेट का बना हुआ है, एक BiharSiMains का प्रीवियस का बना है। तो मतलब BiharSiMains के लिए दो कैटेगरी बनाया गया है, BiharSiMains के प्रैक्टिस सेट और BiharSiMains का आपको प्रीवियस पेपर। उसी तरह से आपको Bssc के लिए भी दो कैटेगरी बनाया गया है, एक Bssc इंटर लेवल के लिए आपको प्रैक्टिस सेट का कैटेगरी है और एक Bssc इंटर लेवल का प्रीवियस है। तो Bssc इंटर लेवल का प्रीवियस वाला जो सेक्शन है उसमें आप जाइएगा तो हिंदी के जो प्रीवियस दो पेपर हैं दो हज़ार सोलह में, एक तो सेकेंड CGL mains का पेपर था और एक और एग्जामिनेशन हुआ था वहाँ पर भी हिंदी पूछा गया था, तो उसके भी आपको क्वेश्चंस अवेलेबल हैं। तो उस दोनों क्वेश्चंस को आप लोग निश्चित रूप से देखिएगा। मैं ये दोनों कैंडिडेट की बात करूँ कर, कर रहा हूँ कि आपको BiharSiMains या फिर BsscInterMains के लिए हिंदी के लिए बहुत ज़्यादा मेहनत नहीं करनी है। कुछ थोड़े बहुत टॉपिक है उसको पढ़ लेना है और साथ ही साथ जो प्रीवियस ईयर पेपर जितने भी हैं उसको आपको एक बार देख लेना है। टॉपिक क्या पढ़ना है उसके लिए एक अलग से वीडियो मैं लाऊंगा, जो अभी फिलहाल आपके लिए काम है। आप BiharSiMains के भी प्रीवियस ईयर पेपर को देखिए, उसका वीडियो भी आपको अवेलेबल है जो हिंदी के पूछे गए हैं, ठीक है ना, उसका भी वीडियो आपको इस चैनल के प्लेलिस्ट में जाकर आपको मिल जाएगा। BiharSI प्रीवियस पेपर क्वेश्चन में हिंदी का करके लिख ले, ले लीजिएगा। और जो BsscInterMains के कैंडिडेट हैं उनके लिए भी हिंदी के पेपर आपको इस चैनल के प्लेलिस्ट में जाइएगा तो वहाँ पर आपको मिल जाएगा प्रीवियस ईयर वाले सेक्शन में BsscInterMains में। तो निश्चित रूप से हर एक कैंडिडेट जो जितने हिंदी के जितने क्वेश्चन है उसको देखिए, फायदा बहुत होने वाला है। ये हिंदी की बात हो गई। अब पटना हाई कोर्ट में कुछ वैकेंसी आया है उसके बारे में हम थोड़ा देख लेते हैं। तो यहाँ पे देख सकते हैं कि पटना हाई कोर्ट में दस सौ चालीस पदों पर होगी नियुक्ति। पटना हाई कोर्ट में विभिन्न संवर्गों के दस सौ चालीस पदों पर नियुक्ति होगी। राज्य कैबिनेट की मंगलवार को ही बैठक में इसके आ, लिए पदों की सृजन की मंजूरी दी गई है। इसमें लाइब्रेरियन के 26, यहाँ पे देख लीजिए लाइब्रेरियन के आपको 26 की बात की जा रही है। उसके बाद विधि सहायक के इकसठ, ठीक है ना, विधि सहायक के इकसठ की बात की जा रही है। चतुर्थ श्रेणी के 720 यानी कि ग्रुप डी के जो भी होंगे, लिपिक के क्लर्क के दो सौ नौ, चालक के सात व चार अन्य पद शामिल हैं। तो कुल मिलाकर दस सौ चालीस पोस्ट आपको पटना हाईकोर्ट में वैकेंसी होने वाला है। और इस पद की स्वीकृति आपको मंगलवार की कैबिनेट बैठक में हुई। अब इसकी बहाली प्रक्रिया कब से चालू होगी उस पर भी पढ़ेंगे। इसके अलावा शाहपुर पटोरी अनुमंडल कोर्ट में दो मजिस्ट्रेट और तेरह तृतीय श्रेणी के कर्मियों की नियुक्ति पद को भी मंजूरी दिए गए हैं। तो ये समस्तीपुर जिला के अंतर्गत पड़ता है शाहपुर पटोरी कोर्ट, तो वहाँ पर भी आपको तेरह में दो मजिस्ट्रेट और तेरह तृतीय श्रेणी के यानी कि तेरह क्लर्क और दो मजिस्ट्रेट के पोस्ट की नियुक्ति की स्वीकृति दे दी गई है। ऐसे पोस्ट का सृजन किया गया है। अब उठता है कि ये जो पोस्ट स्वीकृत हो गया है लेकिन इसका वैकेंसी कब तक आएगा, तो देखिए इससे पहले भी आपको पटना हाईकोर्ट के अंतर्गत तीन सौ संतानवे पोस्ट थे, ठीक है ना, उसमें सहायक थे, प्रबंधक थे और थे, उसका स्वीकृति बहुत पहले हो चुका था, उसका बाकायदा एक शेड्यूल भी जारी हो गया था आपको वित्त विभाग की तरफ से उसके पोस्ट की और ये, लेकिन उसका वैकेंसी अभी तक नहीं आ पाया है जो असिस्टेंट सहायक है। और जो इसकी पुराने वैकेंसी थे उस पर भी बहाली प्रक्रिया कोरोना और अन्य कारणों से रुक गया था। तो देखिए अभी एक पटना हाईकोर्ट का ये लेटेस्ट नोटिस है, ठीक है ना, इसको जरा मैं दिखाता हूँ। जो उसका डिपार्टमेंटल एग्जामिनेशन है सहायक के लिए, ठीक है ना, पटना हाईकोर्ट के अंतर्गत डिपार्टमेंटल, तो उसके मेंस एग्जामिनेशन को बहुत दिन से रोका गया था। तो उसके संबंध में लेटेस्ट फ्रेश नोटिस आ चुका है कि उसका आपको एग्जामिनेशन छब्बीस सितंबर दो हज़ार बीस को पटना हाईकोर्ट के प्रीमिसेस में उसके कैंपस में होगा, जो सहायक असिस्टेंट। तो इसका सीधा सा मतलब है कि जो पहले वाले सहायक के पोस्ट हैं उसका वैकेंसी पहले आएगा। अभी इसका कम संभावना लग रहा है कि चुनाव से पहले इसका कोई नोटिफिकेशन आएगा, क्योंकि अभी दस या पंद्रह दिन का समय बचा हुआ है, उसके बाद आपको नोटिफिकेशन जारी कर दिया जाएगा चुनाव का, उसके बाद कोई भी वैकेंसी आना संभव नहीं हो पाएगा। तो अभी जो संभावना बन रही है वो ये कि जितने भी नए वैकेंसी आएंगे वो अब चुनाव के बाद के महीने में आएंगे, कुछ इस साल तक आ जाएंगे और कुछ बाकी वैकेंसी आपको चुनाव के बाद आएंगे। ये ऐसा भी हो सकता है कि सारे वैकेंसी को एक साथ कंबाइंड करके लाया जाए। दोनों स्थिति बनती है, क्या स्थिति रहेगी वो आपको वक्त के साथ पता चल जाएगा। जहाँ तक third B S C C G L की बात की जा रही है तो उसकी संभावना बहुत बन रही है कि उसका वैकेंसी आ जाए। कंफर्म तो नहीं कहा जा सकता, लेकिन हाँ जो सोर्सेज बता रहे हैं वो ये बता रहे हैं कि निश्चित रूप से उसकी वैकेंसी आने की संभावना है बहुत प्रबल है। लेकिन B S S C third C G L की बात जहाँ तक की जाएगी तो उस पर जब तक वो वैकेंसी आ नहीं जाता है ऑफिशियली ऑन वेबसाइट, तब तक वो एक संभावना ही रहेंगे। तो आज की वीडियो में इतना ही। यदि आप चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। अपनी तैयारी करते रहें, एग्जामिनेशन आपके सर पे है, उसमें सफलता के लिए जी जान लगा दीजिए, एक सीट पाइए और अपने कैरियर को बनाइए। आज की वीडियो देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। मिलते हैं किसी और वीडियो में।
सब्सक्राइब करें हमारे चैनल Amsingh Fondness को और बेल आइकन को प्रेस करने के बाद नोटिफिकेशन को ऑन कर लें कॉम्पिटिटिव एग्जाम की तैयारी एवं संबंधित सभी जानकारी सबसे पहले पाने के लिए।